तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, Mission Raniganj की आज box office collection के बारे में बात करेंगे।
hello and welcome again. Collection के बारे में बात करेंगे।
mission Raniganj से मतलब Akshay Kumar का जो स्टार है, जो मेन लीड में है, इससे ये उम्मीद नहीं है कि यार इतनी कम ग्रोथ हो।
रानीगंज से Akshay Kumar मेन लीड ये उम्मीद नहीं है कि यार इतनी कम चल रही है, लेकिन बहुत कम स्लो ग्रोथ में चल रही है, कम कमाई देखने को जहाँ पर नाम जुड़ता है ना, अगर आप इसकी ले लो तीस अज्यूम कर लो तो यार नहीं आज डे में आते आते
हाँ, मूवी चल रही है लेकिन बहुत कम स्लो ग्रोथ में चल रही है, बहुत कम कमाई देखने को मिल रही है। देखो, Akshay Kumar का जहाँ पर नाम जुड़ता है ना, अगर आप ओपनिंग इसकी ले लो, तीस करोड़ भी अज्यूम कर लो तो यार कोई कम नहीं है। लेकिन आज सिक्स्थ डे में आते आते, कल मूवी ने पाँचवा दिन कंप्लीट करा, आज छठे दिन में एंट्री मार ली।
कंप्लीट करा, एंट्री मार ली।
तो आज सिक्स्थ डे में आते आते मैं आपको बताऊंगा टोटल कलेक्शन ये मूवी अभी तक कितनी कर चुकी है।
तो में आते आते मैं आपको बताऊंगा कलेक्शन मूवी अभी कितनी कर चुकी है, मजा नहीं आएगा आपको नंबर सुनकर।
बाय गॉड मज़ा नहीं आएगा आपको नंबर सुनकर, क्योंकि Akshay Kumar नाम है और उसके साथ ये हो रहा है तो भैया ये उम्मीद कतई नहीं करी जा सकती है।
Akshay Kumar नाम और ये हो रहा है, ये उम्मीद कतई।
सनी देओल के बेटे की दोनों मूवी आई है, उसके बाद वो वल्गर वाली कौन सी मूवी है, थैंक यू फॉर कमिंग, हाँ वो भी आई है।
सनी देओल दोनों मूवी आई है, वल्गर वाली कौन सी मूवी है,
तो ये सब रनिंग चल रही है थिएटर्स में, लेकिन बाय गॉड उन दोनों की तो धज्जियाँ उड़ी पड़ी है, दो दोनों मूवी की और thank you for coming movie की।
हाँ वो भी आई है। रनिंग चल रही है में, लेकिन बाई गॉड धज्जियाँ उड़ी पड़ी है दोनों movie thank you for coming.
लेकिन Mission Raniganj यस ये टिकी हुई हैं, Akshay Kumar मेन लीड में है इसलिए इस पर बात भी हो रही है।
Raniganj ये लीड में है, बात भी हो रही
उसके बाद फुकरे थ्री एक अलग ब्रांडिंग जो इन्होंने सेट करी थी, उसी लेगेसी को ये शानदार तरीके से आगे बढ़ाते हुए चल रहे हैं।
जो इन्होंने सेट लेगेसी को ये शानदार तरीके से आगे
नहीं है, लेकिन Mission Raniganj अभी नीचे है, अभी अंडर the progression है, तो ये अभी बजट रिकवरी नहीं कर पाई है।
Raniganj नीचे है, अंडर प्रोग्रेस तो बजट रिकवरी
जब बजट रिकवरी कर लेगी तो हम इसको भी हिट या सुपर हिट बोल सकते हैं, लेकिन अभी बिलो एवरेज से आगे चल रही है।
अभी बिलो
तो अभी बात करते हैं Mission Raniganj के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको और बताऊं, दो फिल्में और चल रही हैं, मतलब इस टाइम पे बहुत सा क्राउड है थिएटर हाउस में।
मैं आपको और चल रही है, मतलब इस टाइम पे बहुत सा
मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूं कि बहुत क्राउड है, लेकिन दोनों मूवी जो सनी देओल के बेटे की है और थैंक यू फॉर कमिंग, इन दोनों की ना धज्जियाँ उड़ी पड़ी है।
अगेन कह रहा हूँ बहुत क्राउड है, दोनों सनी देओल के बेटे
वैक्सीन वॉर की तो कहीं बात ही नहीं हो रही, द ग्रेट इंडियन फैमिली की तो भी बात ही नहीं हो रही, इराडिकेट हो चुकी हैं ये।
फैमिली की इराडिकेट हो चुकी है, चल रही होंगी कोई चर्चा तो इनके बारे में बात टाइम वेस्ट करके कोई फायदा नहीं।
हाँ, कुछ एक जगह चल रही होंगी बट कोई चर्चित नहीं है, तो इनके बारे में बात करके टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है। साथ ही दोनों मूवी की अगर मैं बात करूँ, ये जो Mission Raniganj के साथ ही रिलीज़ करी गई थी सनी देओल के बेटे की दोनों मूवी और थैंक यू फॉर कमिंग, पर इन दोनों मूवी को ना बिल, बिल्कुल कमाई नहीं हो रही।
अगर मैं बात करूँ Mission Raniganj thank you for coming. दोनों मूवी हाँ सोच मिल रहे हैं, पर यही बात है ना कि ये कार्ड
हाँ, सोच मिल रहे हैं, पर यही बात है ना कि अच्छी मूवीज़ के सोच ये काट चुकी हैं। अगर मैं ये कहूँ कि इन दोनों फिल्मों को ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज़ कर दिया जाता तो बाय गॉड वहाँ से ये अच्छी ही कमाई करके ले जाती।
दोनों फिल्मों को बाय गॉड वहाँ से कमाई
खैर, इनके बारे में बात नहीं करते। तो बात करेंगे Akshay Kumar के मेन लीड में बनी गई Mission Raniganj के बारे में, जो एक रियल इंसिडेंट पर आधारित मूवी है और ज़बरदस्त कंटेंट के साथ ये मूवी ज़बरदस्त दहाड़ मार रही थी स्टार्टिंग में, लेकिन अभी कमाई स्लो हो गई है।
मेन आधारित मूवी है और कंटेंट दहाड़ मार स्टार्टिंग
जिस हिसाब का इसका कॉन्टेंट है बाय गॉड इसे वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है।
जिस हिसाब कंटेंट है वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता।
सुपर फैबुलस कंटेंट है, मैं इस टाइम की बात कर रहा हूँ, कंटेंट बेस में ये नंबर वन मूवी है, लेकिन वो कमाई वो रिस्पॉन्स पब्लिक की तरफ से नहीं आ रहा है।
सुपर कंटेंट वन मूवी है, लेकिन वो रिस्पॉन्स
तो इस मूवी को कंप्लीट करा गया था पचपन करोड़ के पूरे खर्चे पर Akshay Kumar के मेन लीड में।
को कंप्लीट करा गया था पचपन करोड़
तो मैं बताऊंगा आपको ओपनिंग कैसी रही।
मेन तो मैं बताऊंगा
ओपनिंग ज़्यादा मस्त नहीं थी, डे वन पर टू पॉइंट एट जीरो की कमाई करी, सैटरडे सेकंड डे में फोर पॉइंट एट जीरो का कलेक्शन आया, संडे थर्ड डे में कलेक्शन किया था पाँच करोड़ का, और पहले तीन दिन में ट्वेल्व पॉइंट सिक्स करोड़ का नेट इंडियन कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी ज़बरदस्त तरीके से।
ज़ीरो कमाई सैटरडे सेकंड में फोर पॉइंट एट ज़ीरो का कलेक्शन आया, थर्ड डे में कलेक्शन और पहले ट्वेल्व पॉइंट सिक्स ज़बरदस्त।
बात करें मंडे वर्किंग डेज की तो चौथा दिन इसने कंप्लीट करा था 1.50 की करोड़ की कमाई करके नेट इंडियन से।
मंडे वर्किंग चौथा दिन कंप्लीट करा 1.0 कमाई नेट इंडियन से।
वहीं पर पहले चार दिन का अगर मैं आपको बताऊं तो नेट इंडियन कलेक्शन 14.10 करोड़ हो चुका था, ग्रॉस कलेक्शन 16.70 करोड़ हो चुका था और पूरी दुनिया से ये मूवी कमा चुकी थी 19.70 करोड़।
वही पहले चार दिन का आपको बताऊं नेट इंडियन करोड़ हो चुका ग्रॉस कलेक्शन पूरी दुनिया से ये मूवी कमा चुकी करोड़
ओवरसीज से 3 करोड़ आया था पहले चार दिन में, मतलब मंडे वर्किंग डे के कारण मूवी की ग्रोथ पूरी डिप जाती देखी।
मंडे वर्किंग डे के कारण मूवी की ग्रोथ
दूसरी तरफ जवान जो है ना ज़बरदस्त खदेड़ रही है इनको, रेड मार रही है बाय गॉड।
जवान जो है ना जब
बात करें कल यानी पांचवें दिन कैसी ग्रोथ रही तो कल ट्यूसडे वर्किंग डे था, कल भी स्लो ही कमाई देखने को मिली, ग्रोथ स्लो रही और कल कमाई करी है मूवी ने नेट इंडिया से 1.50 करोड़, ग्रॉस रहा 2 करोड़, पूरी दुनिया से 2.5 करोड़ और पहले पाँच दिन में ही नेट इंडियन कलेक्शन 15.60 करोड़ हो चुका था, ग्रॉस हो चुका था 18.70 करोड़ और पूरी दुनिया से 22.20 करोड़ का कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी।
मार रही है। वर्किंग कमाई देखने को मिली वन पॉइंट फाइव दुनिया से ढाई करोड़ नेट इंडियन दो करोड़ सेवन ज़ीरो करोड़ पूरी दुनिया से ट्वेंटी
तो आप देख रहे हो पाँच दिन कंप्लीट होने के बाद भी मूवी की हालत कैसी है, 22.20 करोड़, जबकि गदर 2 रद्दी कंटेंट में बोलूँगा उसको, स्टोरी लाइन कुछ है ही नहीं उसमें।
कर चुकी है। तो आप देख रहे हो के बाद हालत कैसी है, बोलूँगा है ओपनिंग करी थी अराउंड ओपनिंग करी थी रानीगंज कॉन्टेंट तक आते आते
उस मूवी ने ओपनिंग कितनी करी थी, अराउंड 30 करोड़ की ओपनिंग करी थी और mission raniganj जैसे फैबुलस कंटेंट को पाँचवें दिन तक आते आते सिर्फ 22.20 करोड़ की ही कलेक्शन देखने को मिल रही है।
को मिल रही है।
बात करें आज यानी छठे दिन यानी वेडनेसडे में कैसी ग्रोथ चल रही है तो आज 8 से 10% की ऑक्यूपेंसी के साथ फुल वर्किंग डे तो चल ही रहा है, कुछ एक जगह पर अच्छे खासे सोज हैं, वरना मूवी आज भी डिप खा रही है, कोई ज़बरदस्त कमाई देखने को नहीं मिली क्योंकि सामने फुकरे 3 भी है और जवान भी है।
वेडनेसडे में ग्रोथ चल रही आठ से दस परसेंट ऑक्यूपेंसी ये तो चल ही रहा है, कुछ एक जगह पर वरना खा रहे हैं और जवान तो नेट इंडिया से वन पॉइंट फोर क्रॉस से और
तो नेट इंडिया से 1.40 करोड़, ग्रॉस से 2 करोड़ और पूरी दुनिया से 2.5 करोड़ का कलेक्शन आता दिख रहा है, जिसमें पहले 6 दिन में नेट इंडिया से 16.90 करोड़ हो चुका होगा, ग्रॉस कलेक्शन वही 20 करोड़ हो चुका होगा और पूरी दुनिया से 24.70 करोड़ का ह्यूज कलेक्शन वो नहीं कहूँगा, एवरेज कलेक्शन ये मूवी करवाई है।
जिसमें छः दिन में नेट इंडिया करोड़ हो चुका होगा, ग्रॉस कलेक्शन और पूरी दुनिया से twenty four सेवन ज़ीरो करोड़ का एवरेज कलेक्शन not satisfying not काफ़ी फ्लॉप ही मुझे लग रहा है
Not satisfying by God. Akshay Kumar है not satisfying, क्योंकि पिछली काफ़ी मूवीज़ फ्लॉप ही आती दिख रही, तो वही मुझे लग रहा है कि इन्हें एक ऐसे कंटेंट की ज़रूरत है जैसे जवान, जैसे पठान, है ना, ऐसे तड़कते भड़कते कंटेंट की ज़रूरत है कमबैक करने के लिए।
की ज़रूरत जैसे जवान जैसे है ना, ऐसे
भाई गॉड अक्षय पाजी यहाँ पर अभी कमबैक नहीं कर पाए हैं, इनकी मूवी एवरेज ही कमाई कर रही है।
अक्सर बात आए हैं।
तो अभी आप लोग बताएंगे कि mission raniganj ये मूवी क्या 100 करोड़ कंप्लीट कर पाएगी या फिर अपना बजट 55 करोड़ भी रिकवर कर पाएगी, नहीं कर पाएगी। जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। बाकी अगर आपने मूवी देख ली तो आपको मूवी कैसी लगी वो भी अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करके जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।